हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ दन्वी सूध आपका स्वागत हैं हमारे चैनल में पॉलवज के भाईजान सल्मान को लेकर काफी चर्चा रहती है कि वो जल्दी किसी को माफ नहीं करते हैं और उनकी अन्बन भी काफी जादा चर्चा में रहती है रन्बीर कपूर से भी वो उस समय से नराज चल रहे हैं जब वो कट्रीना क्यास की जिंदगी में आ गए थे अब रन्बीर ने फिर कुछ ऐसा कर दिया है कि सल्मान खान उनसे बेहर नराज चल रहे है इसके लावर इस फिल्म में रन्बीर कपूर की आने वाली फिल्म जेविल से सल्मान खान बिलकुल भी खुश नहीं है इसके लावर इस फिल्म में रन्बीर कपूर के होने से तो वो गुस्से में आ गए है दरसल अगले साल सलमान खान की फिल्म किक टू भी आने वाली है और सभी जानते हैं कि इस फिल्म में उनका नाम देवी लाल सिंग और देविल है यही वज़ा है कि ऐसा कहा जा रहा है कि सलमान खान को रनबीर की फिल्म का नाम पसंद नहीं आया है बता दें इस फिल्म को संदीव बांगा बना रही है कहना गलत नहीं होगा कि रनबीर ने एक बार फिर से सलमान को नराज कर दिया है बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब भाय जान और रनबीर कपूर को लेकर इस तरह की ख़बर आई हो बता रहें कि सालों से ही इन दोनों के रिष्टे बिग्डे हुए हैं रनबीर कपूर की जिंदगी में कच्रीना के आने से पहले ही सलमान और उनका पंगा चल रहा है खबरों की माने तो सालों पहले जब रनबीर बॉलिवुट में निव कमर थे उस दुरान एक पप के अंदर सलमान और रनबीर के भी जगड़ा हो गया था भाईजान का गुसा इसकदर बढ़ गया था कि उन्होंने रनबीर को चांटा तक जड़ दिया था उसके बाद रनबीर तो वहां से चले गए लेकिन बाद में सलमान की पिता सलीम खान ने रनबीर और इशी कपूर से माफी मांगी थी तब जाकर मामला ठंडा हुआ था सलमान तो करन जोहर के चैक शो कौफी विद करन में भी रनबीर का मजाग उड़ा चुके हैं इस शो के तुरान सलमान ने रनबीर की तुलना एक कुत्ते से कर दी थी साल पर साल बीते जा रहे हैं लेकिन दोनों की लड़ाई कम होने की जगा बढ़ती ही जा रही है वहीं आप संदीब वांगा की सुलम डेविल के नाम से भाई जान फिर से नरास हो गए हैं वेल देखने वाली बात तो अब ये होगी कि रनबीर और सलमान के बीच की लड़ाई कब तक हतम होती है वैसे आप इस पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलवर से जोड़ी खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ पने रहिए